स्वात अनुसार को सब्सक्राइब करें और सारे नए रसिपी अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए संबस्क्राइब करें आटे के लिए को गुन मंगूना पानी रचेंहें के लिए कि एक पनी लेगे और इसे गरम करेंगे तब तक हम घी को मिक्स करेगे पानी गरम हो चुका है गेस को बंद करते हैं और इसको थोड़ा-थोड़ा करके हम आटे में डालेगे और इसका मुठ्या रेडी करेगे आप चाहे तो अपने हाथों से भी आटा गुन के मुठ्या रेडी कर सकते हैं आटा हमारा रेडी हो चुका है अब हम इसके मुठ्या बनाएगे इस तरह से लंबे-लंबे मुठ्या में बनाना है और बिल्कुल ही दिमी आज पर इसे फ्राई करना है इसी तरह से सारे मुठ्या हम फ्राई कर लेगे मुठ्या को हमें हलके ब्राउन होने तक तलना है मुठ्या अच्छे से फ्राई हो चुका है और अब हम इसे निकाल लेगे बिल्कुल ही हलके अच्छे हम इसे निकाल लेगे और इसी तरह से हम सारे मुठ्ये रेडी कर लेगे जब तक हमारा दूसरा बाग जो है वो फ्राई हो रहा है तब तक हम यह मुठ्ये को दो हिस्सों में बाट लेगे मुठ्या ठंडा हो चुका है अब हम इसे मिक्सर में क्रश करेगे इस तरह से सारे मुठ्ये हम दरदर इपिस देगे चुर्मा का हमारा दल रेडी है इसे हम एक मेने तक फ्रीज में स्टोर कर सकते है जब आपके गर गेस्ट आते है तो सिफ गुड का पाया इसमें डाल दीजे और लड्डू तयार अब हम लड्डू बनेने की आगे की प्रोसिजर करेगे गेस कौन करते है इसमें मैंने पहले से ही दो से तिन टेबल स्पून घी डाला है और अब हम इसमें कारिबन डेड़ किलो गुड डालेगे जिसका हम पाया रेडी करेगे अगर आपको मीठा कम पसंद है तो आप एक किलो भी यूज़ कर सकते है जब तक गुड मेल्ट होता है तब तक हम चूर में क्या टेक अंदर इलाइची पावडर एड़ कर देगे मैंने यहाँ पे एक चमच इलाइची का दाना लिया हो है जो भी साबूत है इससे अच्छा टेस्ट और क्रण्च आता है अच्छे से इसको मिक्स कर लेगे गुड मेल्ट हो चुका है और हम गिस को बन कर देगे और दीरे दीरे पाया चुरमे में डालेगे पाय को हमें अच्छे से चुरमे में मिक्स करना है और धीरे धीरे पाया को एड़ करना है अगर ज्यादा पाया एक साथ मिल गया तो अच्छे से लड्डू नहीं बन पाएगे गूड अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम इसके लड्डू तैयार करेगे और इसके पहले खसकस को थोड़ा प्लेट में निकालेगे और इसमें लड्डू को रोल करेगे लड्डू छोटा या बड़ा यह आप अपने मन से डिसाइड कर सकते हैं मैं अभी मेडियम साइस का लड्डू रेडी कर रही हूँ चूर्मा को इस तरह से हातों से हलके हातों से प्रेस करना है ताकि लड्डू अंदर से तूटना जाए और विखर न जाए और इसी तरह से सारे चूर्मे लड्डू हम रेडी कर लेगे तो तयार है चूर्मा लड्डू इस गनेश चतुर्थी आप इससे जरूर बनाईए और मुझे कॉमेंट्स में लिख बेजिए आपको यह रेसिपी कैसी लगी और ऐसे ही स्वादिस्ट गुजराती रेसिपी के लिए लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए स्वाद एनुसार को